Hello friends, welcome to my YouTube channel Study Board Plus with Prashant. Friends, control system series में आपका एक बार फिर से स्वागत है। Friends, जैसे हमने पिछली Video में देखा था terminologies of Signal Flow Graph, जिसमें हमने cover किया था what is Input Node क्या होता है, Output Node क्या होता है, या फिर loop क्या होता है, Forward Path क्या होता है, Gain क्या होता है जिसे हम Transmittance कहते हैं। तो उससे मिलता जुलता टॉपिक है Friends आज का, that is Signal Flow Graph Algebra. Signal Flow Graph Algebra, Algebra में Friends पांच रूल्स होते हैं, तो आज ये पांचों रूल हम cover करने वाले हैं और साथ में क्वेश्चन लेंगे जिसमें हम Equation से उसका Signal Flow Graph design करेंगे। तो आइए Friends Video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला रूल क्या है Friends, जब दो नोड के बीच में एक Branch हो, एक बार फिर से बता देता हूं Input Node और Output Node क्या होता है। Input Node वो नोड होता है जिससे आउटगोइंग Branch निकलती है या फिर सिग्नल जिससे निकलता है, और Output Node वो होता है जो सिग्नल को रिसीव करता है। जैसे आप देख पा रहे हैं एक्स वन सिग्नल को भेज रहा है और एक्स टू सिग्नल को रिसीव कर रहा है, तो ये Input Node हो गया, ये Output Node हो गया। तो इसका Equation क्या होगी, ये एक्स टू, एक्स टू हो जाएगा equal to A X one, multiple of Input Node. Rule two देखते हैं Friends, जब कोई Output Node, ये Output Node है क्योंकि सिग्नल रिसीव कर रहा है, मल्टीपल नोड से सिग्नल को रिसीव करता है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, एक्स थ्री इक्वल टू ये वाला A one X one plus A two X two, तो दोनों का समीशन हो जाएगा Output Node. रूल थ्री देखते हैं Friends हम, जब सीरीज फॉर्म बन रही हो, Friends आप देख पा रहे हैं ये सीरीज वे में है, एक यहाँ पे ए हो गया और दूसरा बी हो गया और तीन नोड्स हैं हमारे पास। तो इस कंडीशन में क्या होगा Friends, सबसे पहले आप इसको हाइड कर लीजिए, बस ये समझिए आपका एक्स वन एक्स टू दो नोड हैं और उसका Gain है ए, तो एक्स टू क्या हो जाएगा आपका इस कंडीशन में, एक्स टू हो जाएगा ए एक्स वन। फिर हम दोबारा से बना लेते हैं, यहाँ एक्स थ्री आपका ये बी है और ये आपका एक्स टू क्या हो गया ए एक्स वन। अब ये आपका फर्स्ट रूल बन गया, तो रूल वन से डायरेक्टली आप एक्स थ्री लिख सकते हैं, तो इस कंडीशन में एक्स थ्री आपका हो जाएगा ए बी एक्स वन, ये आ गया। रूल फोर क्या है Friends, इसको गौर से देखना फ्रेंड, ये एक तरह से पैरेलल सर्किट बना हुआ है जिसमें ए और बी पैरेलल हैं, दो नोड्स हैं एक्स वन एक्स टू। इस कंडीशन में क्या करेंगे आप, डायरेक्ट एक Branch लेंगे दो नोड्स के बीच में एक्स वन एक्स टू, और जो Gain है उनको ऐड करके लिख देंगे ए प्लस बी। इस कंडीशन में आपका आउटपुट क्या हो जाएगा, एक्स टू आएगा हमारा ए प्लस बी एक्स वन, ये इसका आउटपुट हो जाएगा फ्रेंड। जब भी आपका पैरेलल सर्किट बन रहा हो तो आप Gain क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। जब भी आपका सीरीज बन रहा हो तो आप Gain क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। इस कॉन्सेप्ट को हमेशा याद रखना है Friends, ये कई बार ईएसई की बिट्स वगैरह में पूछा जाता है। फ्रेंड फिफ्थ रूल क्या है आपका, जब आपके पास मल्टीपल Input Node हो, एक Output Node हो और प्लस एक मिक्स्ड नोड हो। मिक्स्ड नोड मतलब जो रिसीव भी कर रहा है सिग्नल और सेंड भी कर रहा है, तो इसको कुछ नहीं करना Friends, आप इतना हाइड कर लीजिए, केवल इस फॉर्म को देखिए, ये किसके जैसा है, रूल टू जैसा। तो इसका आउटपुट क्या होगा, एक्स थ्री हो जाएगा रूल टू के फॉर्म से, X three equal to A X one plus B X two.
अब अपना एक्स थ्री आ गया है तो इसको हम कैसे बना सकते हैं दोबारा डायग्राम। ये एक्स फोर है आपका, एक्स थ्री क्या आ गया, A X one plus B X two. तो इसका आउटपुट आप डायरेक्ट आप फर्स्ट वाले रूल से लिख सकते हैं। तो रूल वन से इसका क्या हो जाएगा, एक्स फोर इक्वल टू, यहाँ पे सी पहले से है, C A X one plus C B X two. इस तरह से आप इसका आउटपुट लिख सकते हैं। पहले आप कन्वर्ट कर लेंगे इसे सेकेंड रूल में और फिर आप इसको फर्स्ट रूल में बना के इसका आउटपुट लिख देंगे। फ्रेंड ये सिंपल से रूल्स हैं, पाँच रूल्स मैंने आपको बता दिए हैं। कई बार आपका अकेडमिक से क्वेश्चन आ जाता है explain signal flow graph algebra rules, तो आप इस तरह से इन्हें एक्सप्लेन कर सकते हैं। बाकी अगर गेट पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो ये कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है। बस आपको ये ध्यान रखना है जब भी सीरीज में हो तो जो गेन होता है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा और पैरेलल में गेन आपका ऐड हो जाएगा। इस पॉइंट को ध्यान रखना है, ये आपका कई बार ईएसई की बिट्स में पूछ लिया जाता है। तो आइए फ्रेंड्स एक क्वेश्चन लेते हैं जिसमें हम Equation से Signal Flow Graph डिजाइन करेंगे। तो मैं एक Equation ले लेता हूँ। फ्रेंड ये Equation हमने ली हुई है जिसमें Equation वन, Equation टू और Equation थ्री है। इनसे हमें Signal Flow Graph डिजाइन करना है। तो सबसे पहला क्या है कॉन्सेप्ट अपना, हमें देखना है नोड कितने हैं, X two, X three, X four तीन और एक एक्स वन, तो चार नोड पॉइंट्स हैं। सबसे पहले हम सिंपलेस्ट वे में चारों नोड पॉइंट्स बना लेते हैं। ये हमारे चार नोड पॉइंट्स हो गए, X one, X two, X three, X four. उसके बाद हमें देखना है पहली Equation. पहली Equation में क्या हो रहा है, एक्स टू मतलब एक्स वन से हमें एक्स टू जाना है जिसका गेन है वन टू। उसको पढ़ना सीख लीजिए आप। एक्स वन से हमें एक्स टू पे जाना है, गेन है उसका ए वन टू, तो एक्स वन से हम एक्स टू पे जाएँगे, उसका गेन है ए वन टू। उसके बाद एक्स थ्री से हम एक्स टू पे जाएँगे, यहाँ से हम एक्स टू पे जाएँगे, गेन है आपका थ्री टू। तो फ्रेंड्स एक तो मैं ऐसे भी आता हूँ, एक्स थ्री से एक्स टू, एक loop बना के आ सकता हूँ, कोई से भी रास्ते से आ सकता हूँ। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है आप loop बना के आएँगे। क्यों आएँगे इसका रीजन मैं बता रहा हूँ आपको, क्योंकि एरो देखिए एक्स थ्री से आप एक्स टू पे जा रहे हैं तो एरो इस तरह से आएगा। अगर मैं सीधे लाइन खींच दूँगा तो एरो क्या है, आमने सामने क्रॉस हो जाएँगे। तो अगर आप इसका ट्रांसफर फंक्शन लिखेंगे तब आपको दिक्कत आएगी। वैसे आप बना सकते हैं ऐसे भी। तो आप इसका गेन क्या हो गया, ए थ्री टू। Equation टू जिसमें हम एक्स टू से एक्स थ्री पे जा रहे हैं, तो अब देखिए जो मैं बात कर रहा था, एक्स टू से एक्स थ्री पे जा रहे हैं, सीधे हमारा एरो एक डायरेक्शन में चला गया, इसका गेन है ए टू थ्री। उसके बाद हम एक्स फोर से एक्स थ्री पे जा रहे हैं, एक्स फोर से एक्स थ्री पे पीछे आ रहे हैं तो मैं loop लूँगा, ये loop ले लिया मैंने, आप ऊपर से भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें। और इसका हमारा गेन क्या है, A four three, A four three. Last equation, X two से हम एक्स फोर जा रहे हैं, एक्स टू से एक्स फोर, तो एक्स टू से एक्स फोर या तो नीचे से ले लो या फिर ऊपर से ले लो।
एक्स टू से हम एक्स फोर पे जा रहे हैं, इसका गेन है आपका ए टू फोर। उसके बाद एक्स थ्री से हम एक्स फोर जा रहे हैं, एक्स थ्री से एक्स फोर जाना है, तो यहाँ पे आपका एक्स थ्री है, यहाँ से आप एक्स फोर जाएंगे, इसका गेन आपका है ए थ्री फोर। एरो कैसे लगाएंगे, अगर आप एक्स थ्री से एक्स फोर जा रहे हैं तो इस डायरेक्शन में एरो होगा, अगर आप एक्स फोर से एक्स थ्री पे आ रहे हैं तो एरो एक्स फोर की तरफ से होगा। लास्ट आपका एक और बचा हुआ है, एक्स फोर से आप एक्स फोर पे जा रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना फ्रेंड्स, एक्स फोर से एक्स फोर पे जा रहे हैं मतलब सेम loop पे ही है आप, तो ये मैंने सेम loop बना दिया, इसका गेन हो गया आपका ए फोर फोर। ये आपकी डायरेक्शन हो गई। इस कंडीशन में डायरेक्शन कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि एक ही loop पे जा रहे हैं आप। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप Equation से Signal Flow Graph डिजाइन करेंगे। तो अभी तक के लिए मैंने सारे आपको रूल्स भी बता दिए हैं जो आपके रूल्स हैं, एक बार आप इसको दोबारा से देख लेना, ये इंपॉर्टेंट है, और जब रूल्स समझ में आ जाएंगे तो आप इजीली Equation से Signal Flow Graph डिजाइन कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अगली Video में हम बात करेंगे Signal Flow Graph के ट्रांसफर फंक्शन कैसे निकालें by the help of Mason's gain formula. वो बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे Academic Point of view से हो या फिर GATE Point of view से हो। तो जब तक के लिए आप एक बार प्रैक्टिस कर लीजिए अपने स्टेप्स वगैरह, रूल्स वगैरह, और अगली Video पर हम मिलते हैं जिसमें हम बात करेंगे how to calculate transfer function of Signal Flow Graph. जब तक फ्रेंड्स अगर आपको कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर Video अच्छी लगी तो LIKE कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए। And friends please Don't Forget to Subscribe My Channel. Thankyou.